टिकमगर पुलिस ने तीन साल से ठगी के मामले में फरार आरोपी को गिरफतार किया है। खुद को इंकम टेक्स अधिकारी बता कर आनलाइन ठगी करता था आरोपी जैप्रकाश यादो। आरोपी फरजी कॉल करके लोगों को दो लाग रुपिय और पलसर बायक की लौटरी लगने का इंकम टेक्स जमा करने पर ही लौटरी मिलने का लागत दिया करता था। और इसके जहासे में लोग फसकर आरोपी द्वारा दिये गए अलग-अलग खतों में पेसे जमा कर दिया करते थे। इस मामले की शिकायत कोटवाली में दर जगार अग्या ठक की तलाश शुरू की गई और जब आरोपी द्वारा किये गए बेंग खतों की जांश ची गई तो उनमें आरोपी के नाम अलग और फोटो एक्यसिव पाई गई पुलिस ने फोटो के आधार पर आरोपी की तलाश है पुलिस ठगी में संदीप्त अन्य आरोपी को तलास कर रही है वहीं खुद को इंकमडे सदिकारी बताने वाले आरोपी को जेल भेच दिया गया है टिकम गट से मनोज खरेक रिपोर्ट विगर दिनों माफियाओं के विरुद्द लगातार कारवाई की जा रही है इसी त दोजार सोला को एक रिपोर्ट थारा कुद्वाली में दर्च की गई थी इसमें एक व्यक्ति आसिफ अली निवासी को बेस्वार बताया गया था कि उसको किसी व्यक्ति ने फोन करके बताया है कि मैं इंकम टेक्स आफिसर बोल रहा हूं और तुमारी लाटरी खुली है और नहीं उसको कोई पैसा मिला इसकी सूचना पर पुलिस के दौरा अपराद पंजीबत किया गया था और तब से विवेचना कर रही थी विवेचना में यह पत्ति पाया गया है कि जो तीन खाते उस व्यक्ति के दौरा खाता नमबर बताय गया थे वह कियो साखा एस्टेट व पुलिस द्वारा लगातार तीन साल से प्रयास किया गया और पहचान की गई उस व्यक्ति की जिसका नाम था जैप्रकास यादो पिता रमेस यादो निवासी ग्राम सिक्रा थाना प्रच्वीपूरी इस व्यक्ति की भी पता रसी उने उसकी फोटो का इडेटिफाई किया कॉलेज से उसके कार्ड निकाले गए तो यह जानकारी मिली कि यह लड़का 2016 में सागर में कॉलेज में पढ़ता था और जबी इसके द्वारा यह करते किया गया था इसके भाई को इस वारे में पता चाली तो जब उसको पढ़ाई चुड़वा कर घृती जानने के लिए ब प्रजी लाटरी का फोन करके पैसे जमा कराएं इसमें ग्राम सिक्रा के कई और लड़के भी सामिल हैं जो इसके साथी हैं और उनके लिए भी पुलिस लगातार प्यास कर रहे हैं कि उनको भी कर्तार किया जाए है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगें डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें